जय हिंद दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप सभी इंतज़ार कर रहे हैं SSC GD भर्ती 2025 वाले का, जिसका online apply यहाँ पे 27 अगस्त से शुरू हो रहा है। कब से? 27 अगस्त से अप्लाई शुरू हो रहा है, जो कि 27 सितंबर तक अप्लाई चलने वाले हैं। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्या इसका एज क्राइटेरिया रहने वाला है, कब से आप सभी की एज यहाँ पे काउंट की जाएगी, अप्रॉक्स कितनी वैकेंसी 2025 वाले में रह सकती है, सारी चीज़ों पर हम बात करेंगे और हर एक चीज़ मैं आप सबको विस्तार से बताने वाला हूँ। ठीक है, तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि SSC GD की हर साल यहां पे भर्ती आप सभी को देखने को मिल रहा है और जैसे ही भर्ती आती है बहुत सारे भाई इसको लिए एक्साइटेड हो जाते हैं कि मुझे इसके लिए फॉर्म भर के यहाँ पे तैयारी भी करनी है। ठीक है, तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं कि ये नोटिफिकेशन है 2024 का, लेकिन 2025 का जब नोटिफिकेशन जारी होगा 27 अगस्त को तो उसमें क्या कुछ चेंजेस देखने को मिलने वाला है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर जैसे देखिए age limit लिखा गया है 18 साल से लेकर 23 साल, तो ये जो 18 से 23 साल लिखा गया है ये बिल्कुल सेम रहेगा, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं रहेगा। और यहाँ पर जो एक एक दो हज़ार चौबीस लिखा गया है और उसके बाद Age Count लिखा गया है दो एक दो हज़ार एक से लेकर एक एक दो हज़ार छः तक। अब यहाँ पे बड़ा मैटर ये होता है कि 2023 में वैकेंसी आई थी 2024 की और जिसका अप्लाई 27 नवंबर से शुरू था और 31 दिसंबर तक फॉर्म अप्लाई हुए थे। ठीक है, तो इसीलिए 1 जनवरी से एज यहाँ पे काउंट कर लिया गया। अब यहाँ पे बड़ा मुद्दा ये उठता है कि आखिर ये जो 2025 की भर्ती आ रही है, क्या इसका एज काउंटिंग एक एक दो हज़ार पच्चीस से किया जाएगा या फिर यहाँ पर दो आठ दो हज़ार चौबीस से किया जाएगा। तो मैं आप सभी को जानकारी के लिए बता दूं कि वैकेंसी को देखते हुए ऐसा ही लग रहा है कि यहाँ पर आ, कुछ भी हो सकता है, लेकिन हम इतना मान सकते हैं कि यहाँ पे दो तरीके मैं आपको बताने वाला हूँ, दोनों तरीके में से एक तरीका यहाँ पे फॉलो कर सकती है। ठीक है, पहला तरीका क्या है, ध्यान दीजिएगा। पहला तरीका निकल के ये आ रहा है कि अब की बार साल ख़त्म होने मतलब 2025 लगने से पहले ये भर्ती आ रही है और एग्ज़ाम भी शुरू हो रहा है, क्योंकि इस भर्ती को आते और एग्ज़ाम यहाँ पर दिसंबर और जनवरी में शुरू हो जाएगा। ठीक है, मतलब दिसंबर शुरू होगा, जनवरी में एग्ज़ाम आप सभी का समाप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार से यह लग रहा है कि एग्ज़ाम आप सभी का 2024 में ही शुरू हो रहा है। ध्यान दीजिएगा, एग्ज़ाम आप सभी का 2024 में ही शुरू हो रहा है और यह माना जाता है कि जिस साल में एग्ज़ाम होता है उसी साल से ही आप सबकी एज यहाँ पे काउंटिंग की जाती है। ठीक है, तो ये देख के लगता है कि आप सभी की जो एज यहाँ पे एक एक दो हज़ार चौबीस लिखा गया है इसी को चेंज कर दिया जाएगा और यहाँ पर दो आठ दो हज़ार चौबीस हो जाएगा। ठीक है, ये मैं अपना ओपिनियन दे रहा हूँ, ठीक है, ये कोई ऑफिशियल नहीं है, लेकिन मेरा एक्सपीरियंस यही कहता है कि दो आठ दो हज़ार चौबीस से आप सबकी यहाँ पे Age Count की जानी चाहिए। ठीक है, उसी प्रकार से यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं, क्योंकि अगर मैं आपको एग्जांपल लेके चलूँ तो यहाँ पर सितंबर में दिल्ली पुलिस की भर्ती आई हुई थी, जिसमें यहाँ पर भी Age Count किया गया था दो आठ दो हज़ार तेईस से काउंट किया गया था क्योंकि 2023 की भर्ती थी, ठीक है। उसी प्रकार से यहाँ पर भी देखने को मिल रहा है दो आठ दो हज़ार चौबीस से Age Count हो सकती है, क्योंकि भले 2025 की भर्ती है, भले ही भर्ती 2025 की है, लेकिन इस भर्ती में 2024 में भर्ती आ रही है और एग्जाम भी आप सभी का 2024 में ही शुरू हो रहा है। इसके चलते यहाँ पर एसएससी कभी नहीं छः महीना पहले Age Count नहीं करेगी, ठीक है, क्योंकि अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर तीन से चार महीना आगे से वो Age Count नहीं करेगी। इसलिए यहाँ पर आपका जो एज काउंटिंग हो सकता है वो दो आठ दो हज़ार चौबीस से हो सकता है, ठीक है। अब दूसरा रास्ता यहाँ पे निकल के आता है कि आखिर चलो ये सारी चीज़ें हो गई, लेकिन ये बताइए कि यहाँ पर एज काउंटिंग तो होगी, लेकिन दूसरा तरीका क्या है Age Count करने का। देखिए दूसरा तरीका Age Count करने का यही है कि आप सबका एज जो है एक एक दो हज़ार चौबीस लिखा है, चौबीस की जगह यहाँ पर पच्चीस हो जाएगा, बस ये दूसरा तरीका ये है। लेकिन इसमें से तरीका वही फॉलो हो सकता है जो मैंने बताया एक आठ दो हज़ार चौबीस, ये तरीका यहाँ पे फॉलो होते हुए दिखने लगा है, ठीक है। उसके बाद बात करें यहाँ पे एज कट ऑफ को लेकर, तो देखिए यहाँ पर लिखा गया है दो एक दो हज़ार एक से लेकर एक एक दो हज़ार छः तक के बीच में जो बच्चे हैं वो अप्लाई कर सकते थे 2024 वाली वैकेंसी में। लेकिन अभी जो SSC GD की नई भर्ती आ रही है 2025 की, अगर इसकी Age काउंटिंग, Age काउंटिंग एक आठ दो हज़ार चौबीस से की जाती है तो इसके लिए फॉर्म भर सकता है बच्चा दो आठ दो हज़ार एक। ध्यान दीजिएगा, दो, मैं यहाँ पे दो लिख देता हूँ, दो आठ दो हज़ार एक से लेकर यहाँ पर फॉर्म भर सकता है एक आठ दो हज़ार छः तक का बच्चा फॉर्म भर सकता है, अगर Age Count होती है यहाँ पर दो आठ दो हज़ार चौबीस से तो, ठीक है। अगर यहाँ पे एज काउंटिंग होती है 2025, ध्यान दीजिएगा एक एक दो हज़ार पच्चीस से अगर एज काउंटिंग होती है तो इसके लिए बच्चा फॉर्म भर सकता है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा दो एक दो हज़ार दो से लेकर, ठीक है, उसके बाद एक एक दो हज़ार सात तक का बच्चा फॉर्म भर सकता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप सबको देखने को मिलेगा। लेकिन अभी कैसे क्या होता है तो नोटिफिकेशन आने के बाद पता चलेगा। लेकिन मैं आप सभी से ये कहता हूँ, अगर आपकी एज आखिरी चल रही है तो आप सभी यहाँ पे अपनी तैयारी को लगातार करते रहिएगा, तैयारी में आपको पीछे नहीं हटना है। दिसंबर फर्स्ट और जनवरी सेकेंड में आप सभी का एग्जाम भी यहाँ पे समाप्त हो जाएगा, जिससे आप सभी यहाँ पर एक भर्ती देखने का मौका और पा जाओगे, ठीक है। तो इसलिए इसमें वैकेंसी भी अब की बार रहने के चांसेस हैं। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि पीछे लगातार जो वैकेंसियाँ आई उसका पहले से अनाउंसमेंट किया जा चुका था, ठीक है। लेकिन अभी ये जो भर्ती आ रही है 2025 की, इसके आगे का अनाउंसमेंट नहीं किया गया है कि हाँ कोई भर्ती आएगी या फिर नहीं आएगी। तो इसलिए 2025 वाली भर्ती में कम से कम तीस हज़ार प्लस वैकेंसी रहने की उम्मीद है, तीस हज़ार प्लस वैकेंसी रहने की उम्मीद है। अगर आप इसमें सिलेक्शन पाना चाहते हैं तो आपको तैयारी लगातार यहाँ पे करनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे पहले वैकेंसी 2021 की आई पच्चीस हज़ार, फिर पचास हज़ार दो हज़ार तेईस की आई, दो हज़ार चौबीस की यहाँ पे फिर छब्बीस हज़ार आई। इस प्रकार से बच्चे लगातार यहाँ पे सिलेक्ट हो रहे हैं। तो अब की बार जो वैकेंसी आएगी उसमें जो थोड़ा कम भी पड़ा होगा उसका भी सिलेक्शन हो जाएगा, लेकिन आपको यहाँ पे तैयारी बहुत ही बेहतरीन करनी होगी। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना। और ज़्यादातर उम्मीद यही बढ़ रहे हैं कि आपकी जो एज काउंटिंग हो तो वो यहाँ पे एक आठ दो हज़ार चौबीस ही हो, ठीक है। और आपकी जो एज यहाँ पे कट ऑफ बताया जाएगा वो बताया जाएगा एक आठ दो हज़ार चौबीस, ध्यान दीजिएगा सॉरी दोस्तों, एक आठ दो हज़ार एक से लेकर एक आठ दो हज़ार छः तक का बच्चा फॉर्म अप्लाई कर सकता है। ऐसी यहाँ पे होते हुए पूरी तरीके से चीज़ें दिखाई पड़ रही है, ठीक है। बाकी एस सी एस टी को यहाँ पे एज में पाँच साल का छूट मिल जाता है और ओबीसी को एज में तीन साल का छूट यहाँ पे मिल जाता है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आपका भाई आपको सारी जानकारी ऑथेंटिक तरीके से बताता है ताकि आप सही तरीके की जानकारी सीख सकें और अपनी तैयारी को बहुत ही अच्छे से कर सकें, ठीक है। यही जागृति चल रही है, टेंशन नहीं लेना है। आपका भाई आपका पूरा साथ देगा और सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा इस चैनल के माध्यम से। सब कुछ बताया जाएगा, एक एक चीज़ें बताई जाएंगी। और एज को लेकर जितने भाई परेशान हैं परेशान मत होइए, तैयारी आप सभी करते रहिए। बाकी मैं बात कर लेता हूँ SSC GD का, तो इसमें दस पास बच्चा फॉर्म भर सकता है, ठीक है। और पहले एग्जाम होता है, फिर आपका उसके बाद आपका फिजिकल होगा, फिर आपका यहाँ पे मेडिकल होगा। इस प्रकार से आपका सिलेक्शन यहाँ पे होता है। और बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनका दो हज़ार चौबीस वाली भर्ती में अच्छा स्कोर नहीं बन पाया, आंसर की चेक कर चुके हैं, तो उनको भी चिंता नहीं करना है, तैयारी लगातार करते रहना है। एज काउंटिंग आप सभी की जो भी होगा, आप सबको यहाँ पे लगभग लगभग मौका मिलना चाहिए ये भर्ती देखने को, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नई भर्ती और नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।